नमस्कार, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस ऐसा ही विशेष कक्षा में मैं अनिकेत देवांगन आपके लिए लेकर आया हूं अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रश्नावली। तो चलिए देखते हैं आज की विषय सूची क्या है। तो आज की विषय सूची कुछ इस प्रकार है। आज हम यहाँ पर अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी और उससे संबंधित यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यहाँ पर चर्चा करेंगे, जो कि आपके प्रारंभिक परीक्षा के लिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण है। तो आज की कक्षा में हम देखेंगे कि सर्वप्रथम बेरोजगारी क्या है, बेरोजगारी के प्रकारों के बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे, उसके यहाँ पर महत्वपूर्ण उससे कौन-कौन से यहाँ पर प्रश्न यहाँ पर बन सकते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। उसके बाद में भारत में बेरोजगारी के यहाँ पर मापन कैसे किया जाता है उससे रिलेटेड कुछ यहाँ पर क्वेश्चंस को देखेंगे। फिर हम जो सी एम आई ई द्वारा यहाँ पर जो बेरोजगारी संबंधी आंकड़े यहाँ पर वर्तमान में जारी किए जा रहे हैं उससे संबंधित भी कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण करंट से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन के ऊपर में भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पहले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है कि बेरोजगारी से सामान्यतः क्या आशय है। तो एक तो हम क्या देख रहे हैं कि किसी भी अर्थव्यवस्था में बेरोजगारी, गरीबी काफ़ी गंभीर सामाजिक समस्या है। बेरोजगारी की अगर बात करें तो सामान्यतः बेरोजगारी का तात्पर्य यहाँ पर उत्पादन कार्य पे लगा हुआ ना होना। देखिए, जब जब बेरोजगारी की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, अब वो व्यक्ति किसी भी कारण से यहाँ पर उत्पादन कार्य पे लगा ना हो सकता है। एक तो सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं, वो काम के प्रति इच्छा ही नहीं रखता हो, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं कि वो काम के प्रति यहाँ पर क्षमता धारण ना करता हो, या फिर हम क्या देख रहे हैं वो व्यक्ति योग्य ना हो। दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर वो व्यक्ति एलिजिबल नहीं है, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं उसकी क्षमता उतनी नहीं है। वो क्षमता की बात जब हम लोग यहाँ पर करते हैं तो हम क्या देख रहे हैं कि शारीरिक क्षमता की भी बात की जाती है यहाँ पर और मानसिक क्षमता की बात की जाती है। तो दैट मीन्स वो काम के प्रति यहाँ पर एबिलिटी ही ना रखता हो, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं कि काम के प्रति इच्छा ही ना रखता हो। तो कहने का मतलब व्यक्ति बेरोजगार है, कहने का मतलब वो किसी भी उत्पादन कार्य पे यहाँ पर नहीं लगा है। तो सर्वप्रथम हम लोग क्या देख रहे हैं, यदि व्यक्ति कोई यहाँ पर काम के प्रति इच्छा रखता है, काम के प्रति यहाँ पर क्षमता है उनके पास में, या फिर काम के प्रति योग्यता है, लेकिन फिर भी उसको यहाँ पर और मिनिमम वेजेस पर काम करने के लिए जब वो तैयार है और फिर भी उसे जब यहाँ पर एक रोजगार नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसी स्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, बेरोजगारी की स्थिति। तो अगर हम देखते हैं तो बेरोजगारी से सामान्यतः क्या आशय है, व्यक्ति के उत्पादन कार्य पे लगा ना होना। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए, उत्पादन कार्य पर लगा ना होना। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर आगे बढ़, बढ़ते हैं। श्रम बल जनसंख्या से आप क्या समझते हैं? श्रम बल की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं ठीक है, तो श्रम बल ये एक ऐसा यहाँ पर समाज का एज ग्रुप है जो कोई ना कोई काम करने के लिए यहाँ पर सक्षम है। दैट मीन्स हम क्या देख रहे हैं, अगर भारत की अगर बात करते हैं तो 14 वर्ष से नीचे यहाँ पर जितने भी बच्चे हैं उनको काम, हम क्या देख रहे हैं, हजार्डियस प्लेसेस में उनको यहाँ पर कोई भी रोजगार यहाँ पर देना आ, कानूनी यहाँ पर अपराध की श्रेणी में यहाँ पर रखा गया है। तो हम क्या देख रहे हैं कि श्रम बल का हिस्सा क्या होगा अपना, 15 से उनसठ वर्ष के सभी वर्ग के व्यक्ति जो काम के प्रति यहाँ पर इच्छा रखते हैं, ऐसे वर्ग के व्यक्ति को हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, श्रम बल का हिस्सा बोल रहे हैं। दैट मीन्स 15 से उनसठ आयु वर्ग के लोग जो हैं यहाँ पर वो श्रम बल का हिस्सा यहाँ पर माना जाएंगे। वही अगर हम देखेंगे कि कार्यबल, कभी यहाँ पर पूछा गया कार्यबल, तो इस श्रम बल में से कहने का मतलब कुल जनसंख्या में से 15 से उनसठ वर्ष के व्यक्ति जो है वो श्रम बल का हिस्सा के अंतर्गत में आते हैं और इस श्रम बल से एक्चुअल में जिनको यहाँ पर रोजगार मिला हुआ है, दैट मीन्स वो कोई ना कोई यहाँ पर उत्पादन कार्य यहाँ पर करते हैं या प्रोडक्शन यहाँ पर करते हैं, तो उसे हम यहाँ पर कार्यबल का हिस्सा यहाँ पर मानते हैं। तो ध्यान में रखना, कार्यबल क्या होंगे या वर्क फोर्स क्या होंगे, जो यहाँ पर एक्चुअल में यहाँ पर काम करने के लिए यहाँ पर आ, कोई ना कोई काम यहाँ पर कर रहे हैं, कोई ना कोई उत्पादन कार्य में वो अगर संलग्न है तो उसे हम यहाँ पर वर्क फोर्स या कार्यबल का हिस्सा मानेंगे। वही हमने क्या देखा है यहाँ पर कि लेबर फोर्स क्या होगा, वो व्यक्ति जो 15 से उनसठ वर्ष आयु वर्ग का है तो उसे हम यहाँ पर श्रमबल जनसंख्या के रूप से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर जानेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, वर्ष के अधिकांश हिस्से में बेरोजगार रहने वाले व्यक्तियों की संख्या को कहा जाता है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, एनएसएसओ की एक परिभाषा की यहाँ पर बात की गई है और एनएसएसओ ने हम देखेंगे यहाँ पर कि बेरोजगारी को अलग-अलग वर्गों में यहाँ पर उसने क्या किया है, यहाँ पर डिफाइन किया है। तो जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक भगवती कमेटी थी, उस भगवती कमेटी के रिपोर्ट के अनुसार, मैंने कौन सी कमेटी बोली बोला यहाँ पर, भगवती कमेटी या भगवती समिति के अनुसार मैंने क्या देखा, एनएसएसओ ने एक यहाँ पर बेरोजगारी को डिफाइन करते हुए उनको अलग-अलग कैटेगरी में यहाँ पर क्या किया है, डिवाइड किया है। जिसमें हम क्या देख रहे हैं कि पहला यहाँ पर यूजुअल स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर सामान्य स्थिति बेरोजगार। दूसरा हम लोग यहाँ पर क्या देखते हैं, वीकली स्टेटस या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर साप्ताहिक स्थिति बेरोजगार। थर्ड हम लोग यहाँ पर देखते हैं डेली वेजेस, ठीक है, या डेली स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट या हम लोग क्या देख रहे हैं दैनिक स्थिति बेरोजगार। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि वर्ष के अधिकांश हिस्से में बेरोजगार रहने वाले व्यक्ति की संख्या को क्या कहा जाता है। तो हम क्या देख रहे हैं कि यूजुअल स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट उनको कहा जाता है कि जो वर्ष में सामान्यतः दो दिनों से नीचे यहाँ पर क्या करते हैं, काम करते हैं। एक स्टैंडर्ड यहाँ पर निर्धारित किया गया है कि 273 दिनों से अगर कोई कम यहाँ पर काम कर रहा है, कोई व्यक्ति 8 घंटे से कम काम करता है, तो उसको हम लोग यहाँ पर सामान्य स्थिति यहाँ पर बेरोजगार की कैटेगरी में हम लोग यहाँ पर रखते हैं। तो वर्ष के अधिकांश हिस्से में बेरोजगार रहने वाले व्यक्ति की संख्या को कहा जाता है क्या, सामान्य स्थिति बेरोजगार या सामान्य स्थिति बेरोजगारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन इस प्रकार है, भारत में बेरोजगारी मापन की निम्नलिखित में से कौन सी विधि एनएसएसओ द्वारा प्रयोग में नहीं लाई जाती? तो जस्ट अभी हम लोग यहाँ पर पिछले क्वेश्चन में देखे थे कि एनएसएसओ ने यहाँ पर इसे तीन यहाँ पर कैटेगरी में यहाँ पर डिवाइड किया हुआ था। एक सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा था यूजुअल स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट, या जिसको हम लोगों ने क्या बोला था यहाँ पर सामान्य स्थिति बेरोजगार। दूसरा हमने क्या देखा था यहाँ पर वीकली स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट, या जिसको हम लोगों ने क्या बोला था कि साप्ताहिक स्थिति बेरोजगार। तीसरा हम लोगों ने यहाँ पर देखा था डेली स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट या दैनिक स्थिति बेरोजगार। तो सामान्यतः हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये तीन विधियों का प्रयोग यहाँ पर एनएसएसओ यहाँ पर करता है बेरोजगारी को यहाँ पर डिफाइन करने के लिए। तो इस प्रश्न के अनुसार प्रश्न वापस पढ़ते हैं, भारत में बेरोजगारी मापन की निम्नलिखित में कौन सी विधि एनएसएसओ द्वारा प्रयोग में नहीं लाई जाती है? तो सामान्य प्रमुख स्तर बिल्कुल लाई जाती है, चालू मासिक स्तर देख रहे हैं हम लोग यहाँ पर, इसका प्रयोग यहाँ पर नहीं किया जाता है। चालू साप्ताहिक स्तर, इसका प्रयोग यहाँ पर बेरोजगारी के मापन के लिए किया जाता है। चालू दैनिक स्तर का भी प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी। तो भारत में चालू मासिक स्तर पर बेरोजगारी को मापन नहीं किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में बेरोजगारी के आंकड़े एकत्रित एवं प्रकाशित कौन करता है? तो हम क्या देख रहे हैं कि बेरोजगारी संबंधित या जितनी भी सामाजिक यहाँ पर आ, समस्या है उससे संबंधित जो भी आंकड़े यहाँ पर कलेक्ट करने का काम करता था वो कौन करता था अपना यहाँ पर NSSO, that is national sample survey. पहले ये ऑर्गेनाइजेशन था, अब क्या हो चुका है यहाँ पर ऑफिस। तो भारत में बेरोजगारी के आंकड़े एकत्रित एवं प्रकाशित करने का काम कौन कर रहा है यहाँ पर? NSSO, that is national sample survey office. वर्तमान में याद होगा मैंने जब यहाँ पर आपको लोगों को गरीबी का चैप्टर यहाँ पर पढ़ाया था तो मैंने उसमें एक चीज़ बताया था कि वर्तमान में सीएसओ और एनएसएसओ को मर्ज करके एनएसओ का क्या किया गया है यहाँ पर 2019 में गठन किया गया है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार भारत में बेरोजगारी के आंकड़े एकत्रित एवं प्रकाशित कौन करता है यहाँ पर? योजना आयोग करता है? नहीं करता। वित्त आयोग नहीं करता। कौन करता है यहाँ पर? एनएसएसओ। तो ध्यान रखेंगे इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अधिकांशतः बेरोजगारी है। अगर भारत में अधिकांशतः यहाँ पर बात की जाए तो भारत वर्तमान में एक विकासशील यहाँ पर देश है, डेवलपिंग कंट्री है और तेज़ी से परिवर्तन हमारे यहाँ यहाँ पर चला आ रहा है। और वो परिवर्तन को हम लोग यहाँ पर स्ट्रक्चरल चेंजेस या संरचनात्मक परिवर्तन के नाम से हम लोग यहाँ पर जानते हैं। और संरचनात्मक परिवर्तन हम लोग क्या देख रहे हैं कि काम करने की संरचना में लगातार हमारे यहाँ क्या होते जा रहा है, यहाँ पर परिवर्तन होते जा रहा है। जैसे जब हम यहाँ पर आज़ाद हुए थे तो हमारा जो मैक्सिमम क्राउड था वो कृषि रिलेटेड यहाँ पर काम यहाँ पर किया करता था। और कृषि में हम लोग देखते हैं कि जीडीपी में भी जो है एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर का जो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन है वो सबसे यहाँ पर ज़्यादा हुआ करता था। लेकिन अगर वर्तमान की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो वर्तमान में देखा जाता है कि अभी भी 48.9% लोग जो हैं वो कृषि कार्य कर रहे हैं, लेकिन जीडीपी में केवल उनका कॉन्ट्रीब्यूशन कितना रह गया, 18.8%। वहीं हम लोग टर्सरी और सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर की हम लोग जब यहाँ पर बात करते हैं तो डे बाय डे जीडीपी में उनका कंट्रीब्यूशन क्या होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। दैट मीन्स लोग अभी भी बृहद संख्या में यहाँ पर प्राथमिक क्षेत्र में यहाँ पर लोग इन्वॉल्व है, लेकिन सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर है वो जीडीपी में चूंकि यहाँ पर कंट्रीब्यूशन यहाँ पर बढ़ गया है, दैट मीन्स लोग जो है वो सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर की वस्तुओं का ज़्यादा यहाँ पर उपभोग कर रहे हैं। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं कि हमारे अर्थव्यवस्था में तेजी से संरचनात्मक परिवर्तन यहाँ पर आ रहा है और उस संरचनात्मक परिवर्तन के कारण जो यहाँ पर बेरोजगारी की दशा प्राप्त होगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे, संरचनात्मक बेरोजगारी। तो दैट मीन्स भारत में अधिकांशतः जो बेरोजगारी की दशा हम लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी वो कौन सी देखने के लिए मिलेगी, संरचनात्मक बेरोजगारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, छिपी बेरोजगारी से आप लोग यहाँ पर क्या समझते हैं? छिपी बेरोजगारी या जिसको हम लोग यहाँ पर डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट के नाम से यहाँ पर जानते हैं, छिपी बेरोजगारी या अदृश्य बेरोजगारी। ध्यान में रखना, ये कई बार यहाँ पर अलग-अलग एग्जाम में ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो चलिए ऑप्शन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। छिपी बेरोजगारी, बेरोजगार से तात्पर्य है बेरोजगार व्यक्तियों से, बी गृहिणियों में बेरोजगारी से, सी 60 वर्ष से अधिक आयु वाले व्यक्तियों में बेरोजगारी से, डी किसी कार्य में जिनको कम व्यक्ति कर सकते हैं अधिक व्यक्तियों का लगे रहना। जी हाँ, इसका ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी। जैसे छिपी बेरोजगारी की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं या डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ये बेरोजगारी की वह स्थिति है जिस पे व्यक्ति काम पे तो लगा होता है। मैंने क्या बोला, व्यक्ति काम पे, काम में लगा होता है, दैट मीन्स वो व्यक्ति क्या है यहाँ पर, एम्प्लॉयड है, परंतु उनकी सीमांत उत्पादकता, सीमांत उत्पादकता शून्य है। अभी सीमांत उत्पादकता कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, देखिए ये बेरोजगारी की वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति काम पे तो लगा है, वो पेमेंट भी ले रहा है, लेकिन उसकी सीमांत उत्पादकता यहाँ पर शून्य है। कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि सपोज करो जैसे ये मार्कर को तीन व्यक्तियों ने एक दिन यहाँ पर आठ घंटे काम करके यहाँ पर बनाया, यदि उस तीन में से एक वर्कर को मैं निकाल भी देता हूँ तब भी दो व्यक्ति एक दिन में आठ घंटा काम करके एक मार्कर का क्या कर ले रहे हैं, निर्माण कर ले रहे हैं। दैट मीन्स फर्स्ट केस में यहाँ पर तीन व्यक्ति जो काम कर रहे थे उसमें से एक व्यक्ति की सीमांत उत्पादकता क्या थी वहां पर, शून्य थी। दैट मीन्स वो सिर्फ खड़े खड़े आसपास में हो सकता है लोगों को डिस्टर्ब कर रहा हो, या हो सकता है कुछ काम यहाँ पर ना कर रहा हो, केवल वो देख रहा हो। कहने का मतलब यदि उस व्यक्ति को काम से निकाल भी देंगे हम लोग तो उत्पादन पर कोई भी नकारात्मक प्रभाव यहाँ पर पड़ता हुआ दिखाई नहीं देगा। और ऐसी बेरोजगारी की स्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं, छिपी हुई बेरोजगारी। तो दैट मीन्स वो व्यक्ति काम तो कर रहा है, वो पेमेंट भी ले रहा है, लेकिन इंटरनली वो क्या है यहाँ पर, बेरोजगार है, उसके पास में कोई भी काम यहाँ पर नहीं है। तो ऐसी बेरोजगारी को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, छिपी हुई बेरोजगारी। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, डी, किसी कार्य में जिसको कम व्यक्ति कर सकते हैं अधिक व्यक्तियों का लगे रहना ही क्या कहलाता है यहाँ पर, अदृश्य या छिपी हुई बेरोजगारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, चक्रीय और घर्षण जनित बेरोजगारी किस प्रकार के देशों में यहाँ पर पाई जाती है। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूं चक्रीय या सर्कुलर और फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो ये किन देशों में यहाँ पर पाई जाती है। तो देखिए जो यहाँ पर विकसित देश हैं, विकसित देश के विकसित होने के पीछे का क्या यहाँ पर रीज़न देखा गया है, एक्चुअल में उनका सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर और भी ज़्यादा क्या होता है यहाँ पर, स्ट्रांग होता है। इसके कारण कुछ कोई देश क्या होते हैं यहाँ पर, विकसित होते हैं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि सेकेंडरी सेक्टर और tertiary sector, that mean secondary sector कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, जहाँ पर क्या होता है, उत्पादन होता है, किसी वस्तुओं का क्या होता है यहाँ पर, निर्माण होता है। जबकि टर्सरी सेक्टर हम लोग क्या देख रहे हैं, इस सेक्टर में यहाँ पर व्यापार व्यवसाय को यहाँ पर क्या मिलता है, यहाँ पर बढ़ावा मिलता है। या इस क्षेत्र को हम लोग किस क्षेत्र के नाम से जानते हैं यहाँ पर, सेवा, या इसको हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, उद्योग क्षेत्र के नाम से भी हम लोग क्या करते हैं, जानते हैं। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ज़्यादातर जो विकसित देश है जहाँ पर उद्योग और व्यापार सेवा वगैरह अपने चरम स्तर पर यहाँ पर है, वो मार्केट ट्रेंड से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्या होते हैं, इफेक्टेड होते हैं। दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, वहाँ के मार्केट में हम लोग को काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव हम लोग को यहाँ पर देखने के लिए कंटिन्यूसली यहाँ पर मिलता जाता है। तो हम क्या देख रहे हैं, जैसे सर्कुलर बेरोजगारी कहने का मतलब एक समय आएगा जब मार्केट काफ़ी अगर तेज़ी से यहाँ पर क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। जब मार्केट तेज़ी से ग्रो कर रहा है कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, मार्केट तेज़ी से कब ग्रो करेगा, जब डिमांड वस्तुओं की क्या होगी यहाँ पर, ज़्यादा होगी। जब डिमांड वस्तुओं की ज़्यादा होगी तो हम क्या देख रहे हैं, सप्लायर भी ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई करने की क्या करेगा, यहाँ पर कोशिश करेगा। और जब ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि डिमांड ज़्यादा है तो ज़्यादा लोगों की भी आवश्यकता पड़ेगी, और हम लोग क्या देख रहे हैं वहाँ पर गरीबी क्या होते जाएगी और बेरोजगारी क्या होती जाएगी, धीरे धीरे कम होते जाएगी। जस्ट इसका अपोजिट क्या देख रहे हैं, अगर मार्केट में या किसी भी अर्थव्यवस्था में मंदी का दौर यहाँ पर चल रहा है, मंदी का दौर क्यों चल रहा है, क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं, आ, हो सकता है लोगों के पास में यहाँ पर मनी सप्लाई क्या हो, यहाँ पर कम हो, और जब मनी सप्लाई कम होगा, लोगों के पास में कम पैसे होंगे तो वो कम खरीदारी करेंगे, दैट मीन्स डिमांड क्या होगा यहाँ पर, वस्तुओं का कम होगा। और जब डिमांड कम होगा तो हम क्या देख रहे हैं कि सप्लायर कम से कम यहाँ पर सप्लाई करने की वस्तुओं की क्या करेगा, यहाँ पर कोशिश करेगा, और कम से कम यहाँ पर ऑलरेडी हम लोग क्या देख रहे हैं कि डिमांड कम है तो नए वस्तुओं का यहाँ पर निर्माण कम से कम होगा। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, जो भी प्राइवेट सेक्टर में यहाँ पर मजदूर लगे हुए हैं काम करने के लिए, तो उसको कंपनी वाला बैठा के यहाँ पर आ, मुफ्त में यहाँ पर वेजेस तो नहीं देने वाला, उसको निकालना वो क्या करेगा वहाँ पर चालू करेगा। दैट मीन्स अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या हो रहा है उस कंडीशन में बढ़ रहा है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि मांग आपूर्ति के अनुसार हम क्या देख रहे हैं, कभी बेरोजगारी की दशा हम लोग क्या देख रहे हैं बढ़ता हुआ देख रहे हैं, और कभी बेरोजगारी ऑटोमेटिकली क्या हो रही है यहाँ पर कम हो रही है। इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर सर्कुलर अनएम्प्लॉयमेंट। वही हम लोग क्या देखते हैं, घर्षणात्मक बेरोजगारी कहने का मतलब व्यक्ति एक काम को छोड़कर या तो दूसरे काम की क्या करता है यहाँ पर तलाश करता है, या उसको वर्तमान कार्य से क्या कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है। तो नए काम की तलाश तक जो वो टाइम स्पेंड करता है वो उसका फ्रिक्शनल टाइम कहलाता है, और उस ड्यूरेशन में उसको हम लोग यहाँ पर घर्षणात्मक रूप से यहाँ पर बेरोजगार कहते हैं। तो खासकर ये जो समस्या है हमको यहाँ पर विकसित देशों में दिखाई यहाँ पर पड़ती है, जहाँ पर तेजी से मार्केट क्या हो रहे हैं यहाँ पर चेंज होते जा रहे हैं। तो इस आ, प्रश्न का यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा, विकसित देशों में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, बेरोजगारी दर को ज्ञात करने का क्या सही फॉर्मूला है? ठीक है, तो बेरोजगारी दर को ज्ञात करने का सही फॉर्मूला क्या है? तो देखो बेरोजगार जो है हम क्या देख रहे हैं कि उन व्यक्तियों को इसमें यहाँ पर शामिल किया जाता है। एक तो सबसे पहले वो हमारे श्रम शक्ति का या लेबर फोर्स का क्या होना चाहिए, यहाँ पर भाग होना चाहिए। लेबर फोर्स किसको देख रहे हैं हम लोग, लेबर फोर्स किसको बोलते हैं, जो 15 से उनसठ आयु वर्ग का व्यक्ति है, ऐसे वर्ग के व्यक्ति जो काम के प्रति यहाँ पर क्या रख रहे हैं, इच्छा रख रहे हैं। देखो ध्यान में रखिएगा, बेरोजगार में उन्हीं को हम लोग यहाँ पर काउंट करते हैं जो काम के प्रति यहाँ पर इच्छा रख रहे हैं, परंतु उसको यहाँ पर पूर्णकालिक रोजगार यहाँ पर प्राप्त नहीं होता। और जो काम के प्रति इच्छा रखता ही नहीं है उसको हम लोग यहाँ पर बेरोजगारी के कैटेगरी में यहाँ पर नहीं रखते, उसको अनैच्छिक रूप से बेरोजगार यहाँ पर बोल दिया जाता है, लेकिन उनका यहाँ पर काउंटिंग में हम लोग यूज़ यहाँ पर नहीं करते। वैसे ही हम लोग क्या देख रहे हैं, तो लेबर फोर्स किसको बोल रहे हैं हम लोग, पंद्रह से उनसठ आयु वर्ग का जो व्यक्ति है वो लेबर फोर्स का या श्रम बल का यहाँ पर क्या होगा, भाग होगा। अब इसमें से जो व्यक्ति यहाँ पर काम के प्रति इच्छा रखते हैं परंतु उनको पूर्णकालिक रोजगार यहाँ पर नहीं मिल पा रहा है या रोजगार नहीं मिल पा रहा है, ऐसे व्यक्ति को क्या बोला जाता है यहाँ पर? बेरोजगार बोला जाता है। तो देख दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, जब बेरोजगारों की संख्या को हम, ठीक है, श्रम शक्ति या कुल लेबर की संख्या से हम लोग भाग दें और इसे सौ से गुणा कर दें तो हमें क्या प्राप्त होगा? बेरोजगारी दर प्राप्त होगा। तो इस ऑप्शन के अनुसार हम क्या देखते हैं कि बेरोजगारी दर को ज्ञात करने का सही फॉर्मूला क्या है? तो ऑप्शन क्या होगा? ए, बेरोजगारों की संख्या बटे कुल श्रम शक्ति गुना सौ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, भारत में बेरोजगारी की किस्म पाई जाती है। तो भारत में हम क्या देख रहे हैं, भारत चूंकि विविधताओं से भरा यहाँ पर देश है और यहाँ पे जो लोग हैं अलग-अलग सेक्टर में काफ़ी मात्रा में यहाँ पर लगे हुए हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर विविध किस्म की भी बेरोजगारी की दशा यहाँ पर पाई जाती है। तो जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं इस प्रश्न के अनुसार भारत में बेरोजगारी की किस्म पाई जाती है। तो ग्रामीण अल्प रोजगार, ये बिल्कुल हम लोग को ये समस्या हम लोग को देखने के लिए मिलती है। तीसरा चक्रीय बेरोजगारी, ये इसका भी ट्रेंड अपने को हमारे यहाँ के मार्केट में दिखाई यहाँ पर पड़ता है। संरचनात्मक बेरोजगारी, ये ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पर क्या किया हुआ है, देखा हुआ है। तो हम क्या देख रहे हैं कि भारत में हम लोग क्या देख रहे हैं, चूंकि विविधताएं ज़्यादा है तो किस्में भी क्या होंगी यहाँ पर ज़्यादा होंगी। तो भारत में बेरोजगारी की किस्म पाई जाती है इनमें से सभी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन है, शहरी क्षेत्रों में आमतौर पर किस प्रकार की बेरोजगारी दिखाई जाती है? तो हम क्या देखते हैं कि शहरी क्षेत्रों की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो शहरों में education का जो यहाँ पर स्तर होता है वो काफ़ी यहाँ पर अच्छा होता है। काफ़ी सारे स्कूल होते हैं, कॉलेजेस होते हैं, अलग-अलग डिग्री कॉलेजेस हो रहे हैं, मेडिकल कॉलेजेस होते हैं, काफ़ी मतलब दैट मीन्स वहाँ शिक्षा का स्तर काफ़ी अच्छा होता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि वहाँ पर education सिस्टम वगैरह वहाँ पर क्या होता है, स्ट्रांग होता है। तो शहरी क्षेत्रों में आमतौर पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि ज़्यादा एजुकेटेड लोग हैं यहाँ पर और काम के प्रति इच्छा भी रखते हैं, परंतु हम क्या देख रहे हैं, काम के प्रति इच्छा रखने के बावजूद, क्षमता रखने के बावजूद, योग्यता रखने के बावजूद और जो भी वर्तमान यहाँ पर मजदूरी दर है, वेज रेट है, उसमें वो काम करने की इच्छा भी रख रहे हैं, फिर भी उनको यहाँ पर रोजगार नहीं मिल रहा है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि पूरा क्वालिफिकेशन होने के बावजूद भी जब उनको यहाँ पर पूर्णकालिक रोजगार नहीं मिलता है तो उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, बेरोजगार बोल रहे हैं। तो शहरों में आमतौर पर हम लोगों को शिक्षित बेरोजगारी की दशा हम लोग को यहाँ पर देखने के लिए ज़्यादातर यहाँ पर मिलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति बाजार में प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने के लिए तैयार है लेकिन उसे काम नहीं मिल रहा है तो उसे किस प्रकार की बेरोजगारी कहा जाएगा? तो हम लोग क्या देख रहे हैं, यहाँ पर व्यक्ति काम करना चाहता है और वो भी जो वर्तमान का वेज रेट चल रहा है उस वेज रेट पर वो काम करना यहाँ पर चाहता है, उस प्रचलित मजदूरी दर पर वो काम करना यहाँ पर चाहता है, लेकिन फिर भी उसको यहाँ पर रोजगार नहीं मिल रहा है। दैट मीन्स वो काम करना तो चाहता है लेकिन उसको यहाँ पर काम नहीं मिल रहा है। उसका रीज़न कई काफ़ी सारा हो सकता है यहाँ पर।
ठीक है, हो सकता है वो योग्य ना हो, हो सकता है वो एलिजिबल ही ना हो, ठीक है कि नहीं। देखते हैं हम, काफ़ी सारी वैकेंसी यहाँ पर आती है, लेकिन हम लोग क्या देखते हैं, हो सकता है मैं योग्य हूँ उस वैकेंसी के लिए, उस पर्टिकुलर पोस्ट को सर्व करने के लिए, लेकिन हम मैं क्या देख रहा हूँ कि मैं एलिजिबल ही ना हूँ, ठीक है, वो मिनिमम यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ही यहाँ पर मेरा मैच यहाँ पर नहीं खाता है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, व्यक्ति काम तो करना चाहता है, वो भी प्रेजेंट वेज रेट पर काम करना चाहता है, लेकिन फिर भी उसको यहाँ पर रोजगार नहीं मिल रहा है। तो ऐसी बेरोजगारी को हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं, अनैच्छिक। व्यक्ति यहाँ पर इच्छा रख रहा है फिर भी उसको बेरोजगार, बेरोजगारी की दशा यहाँ पर प्राप्त हो रही है। कहने का मतलब वो अपनी इच्छा से बेरोजगार नहीं है, तो कहने का मतलब क्या होगा, वो अपनी अनिच्छा से बेरोजगार है। ऐसे बेरोजगारी को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, अनैच्छिक बेरोजगारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन यहाँ पर इस प्रकार है कि इस प्रकार की बेरोजगारी में श्रमिकों की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। तो मैंने ऑलरेडी ये क्वेश्चन पहले से यहाँ पर डिस्कस कर चुका है आप लोगों को कि सीमांत उत्पादकता शून्य होती है, किस पे शून्य होती है, छिपी बेरोजगारी में, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं, अदृश्य बेरोजगारी में, जहां पर ज़रूरत से ज़्यादा मजदूर क्या करते हैं, यहाँ पर काम करते हैं, जैसे कृषि क्षेत्र में, ठीक है, या इसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोल रहे हैं, डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि किस प्रकार की बेरोजगारी में श्रमिकों की सीमांत उत्पादकता क्या होती है, शून्य होती है। तो क्या देख रहे हैं, प्रच्छन्न या फिर छिपी या अदृश्य बेरोजगारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। तो भारत में जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे लगभग लगभग वर्तमान की अगर बात करते हैं तो एक से पैंतीस करोड़ जनसंख्या के लगभग हम अनुमा-, अनुमान लेकर यहाँ पर चल रहे हैं, क्योंकि वर्तमान में अभी सेंसस तो हुआ नहीं है कोविड के चक्कर में। तो हम क्या देख रहे हैं, इतना लार्ज नंबर ऑफ पॉपुलेशन है, अगर इसका सत्तर प्रतिशत या साठ प्रतिशत भी यहाँ पर लोग यहाँ पर शिक्षित हैं तो ये सर-, सरकार के लिए यहाँ पर बहुत कम पॉसिबल है कि सबको यहाँ पर रोज़गार यहाँ पर दे दे। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा वर्ग, कौन सा वर्ग है यहाँ पर, शिक्षित वर्ग है, ठीक है। तो भारत में शिक्षित बेरोजगार, तो कहने का मतलब जितने भी यहाँ पर शिक्षित लोग हैं उनको यहाँ पर बेरोज मतलब रोज़गार मिल जाए, ये अभी तक पॉसिबल यहाँ पर नहीं हो पाया, क्योंकि अपॉर्चुनिटी या अवसर की हमारे यहाँ क्या हो रही है, यहाँ पर कमी हो रही है। तो भारत में शिक्षित बेरोजगारी का कारण क्या है, एक्चुअल में क्यों वो यहाँ पर रोजगार, कोई भी रोजगार यहाँ पर प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। देखो, कोई भी व्यक्ति अगर यहाँ पर बेरोजगार है तो हो सकता है कहीं ना कहीं उसके पास में कुछ स्किल की क्या हो, होगी, यहाँ पर कमी होगी। या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं कि वो आ, कुछ ऐसा काम यहाँ पर करना चाहता है या ऐसे ड्रीम जॉब की तलाश में है जो अभी तक वर्तमान में उसको यहाँ पर प्राप्त नहीं हुई है। उसके पीछे कुछ भी यहाँ पर क्या हो सकते हैं, रीजन हो सकते हैं। तो हम लोग क्या देखते हैं कि शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण यहाँ पर पूछा गया है, तो शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या हो सकता है। चलिए ऑप्शन देखते हैं हम लोग। सरकार की रोजगार के प्रति ठोस नीति का ना होना, ठीक है, दूसरा हम लोग क्या देखते हैं, शिक्षा का व्यापक प्रसार, बिल्कुल भी नहीं हो सकता ये। तीसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, उद्देश्यहीन शिक्षा, बिल्कुल सही। हम लोग क्या देख रहे हैं, हमारे यहाँ उद्देश्यहीन शिक्षा की यहाँ पर क्या है, कमी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। हम देखते हैं यहाँ पर कुछ यहाँ पर बेरोजगारी रिलेटेड यहाँ पर जो डेटा यहाँ पर सी एम आई ई द्वारा प्रकाशित किया गया है, हर महीना जो यहाँ पर इनके द्वारा यहाँ पर जारी किया जाता है, उस डेटा की हम लोग बात करते हैं। तो ये क्या है यहाँ पर, centre for monitoring Indian economy, ये central centre for monitoring Indian economy, ये जो है प्रत्येक माह बेरोजगारी से संबंधित यहाँ पर आंकड़े क्या करता है, यहाँ पर प्रकाशित करता है। तो ध्यान में रखना, सीएमआई के रिपोर्ट के अनुसार जुलाई 2022 में समग्र औसत बेरोजगारी दर यहाँ पर कितनी थी। तो ये वर्तमान के आंकड़ों की यहाँ पर बात कर रहा है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, पूरे अगर देश की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो औसत बेरोजगारी दर वर्तमान में हम लोग को कितनी प्राप्त हुई है, 6.9% है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सी आई सी एम आई ई के रिपोर्ट के अनुसार जुलाई 2022 में समग्र बेरोजगारी दर किस राज्य में सबसे कम आकलित की गई थी। ठीक है, तो हम देख रहे हैं यहाँ पर कि कौन सा सबसे कम बेरोजगारी दर वाला क्या है यहाँ पर राज्य है, उसकी बात हम लोग करते हैं। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं क्या है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि जहां सबसे कम बेरोजगारी दर यहाँ पर आकलित की गई है वो राज्य है हमारा छत्तीसगढ़। ठीक है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। सी एम आई ई के रिपोर्ट के अनुसार जुलाई 2022 में छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी दर कितनी थी। तो हम क्या देख रहे हैं कि अभी हमने यहाँ पर पढ़ा कि सी एम आई की रिपोर्ट के अनुसार हम क्या देखते हैं कि सर्वाधिक कम जो यहाँ पर बेरोजगारी दर है वो कहाँ की है, अपनी छत्तीसगढ़ की। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि वर्तमान में हम क्या देख रहे हैं कि जुलाई 2022 में छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी दर यहाँ पर कितनी थी। तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों, वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में जो बेरोजगारी दर है वो कितनी है, 0.8%। तो आप लोग को एग्जाम से पहले जब भी आप लोग का यहाँ पर एग्जाम होगा, चूंकि यहाँ पर डेट डिक्लेयर नहीं है, एक बार जाकर सी एम आई ई के यहाँ पर साइट को आप लोग चेक करेंगे और इस डेटा को वापस से क्या कर लेंगे आप लोग यहाँ पर अपडेट कर लेंगे। तो ये तो था बेरोजगारी संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे हम लोग अर्थव्यवस्था संबंधित और भी कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नावली। तो बेरोजगार और बेरोजगारी से संबंधित विभिन्न हम लोग यहाँ पर एरिया को इस पूरे लेक्चर के दौरान हमने यहाँ पर कवर किया है, जिसमें हमने यहाँ पर देखा कि बेरोजगारी क्या होती है, बेरोजगारी का मापन कैसे किया जाता है, तो एनएसएसओ की कुछ यहाँ पर विधियाँ हैं उसके बारे में हमने यहाँ पर चर्चा किया। फिर बेरोजगारी के प्रकार के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा किया और बेरोजगारी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े और उसमें छत्तीसगढ़ की स्थिति के बारे में हमने यहाँ पर चर्चा किया। तो ये बेरोजगारी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो आपके प्रारंभिक परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण है।
अगले की कक्षा में हम और अर्थव्यवस्था के अलग क्षेत्र के बारे में हम लोग वापस से कुछ नया प्रश्नावली यहाँ पर लेकर आएंगे। तब तक के लिए आपको धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।